ए भैया तुम पागल वागल हो गए तुम, हैं?
पूर्व मंत्री रह पूर्व मंत्री रह चुके पागल कैसे?
एक मिनट रुक जाइए भाई साहब, तुम डिस्टर्ब क्यों करते हो? I don't I don't disturb. पागल वागल हो क्या तुम? प्रधानमंत्री को उल्टा बोलते हो, मेंटल हो क्या, बुड़बक हो क्या, हैं? तुम्हारा बुरा मत मानना, तुम्हारा ना वही हाल होगा। अभी तो अच्छा हुआ वहां पर मामा की सरकार है। आए हाय, अगर वो योगी जी का एरिया होता, पहली बात तो ये बोलता भी नहीं, ए महाराज वहां तो चप्पल चोरों के यहाँ भी बुलडोजर चल रहा है। इसका ये हाल होता, ये हाल होता, ये हाल होता, अब पूछो क्या हाल होता।
क्या होता? हाँ क्या होता?
इसके पिछवाड़े में रूह कपिल मिश्रा को लाओ, दिल्ली बचाओ।
लगवा देता
arvindkejriwal को चुनौती देने वाला एक ही व्यक्ति वो है मानवाधिकार संगठन, लोकतंत्र, पत्रकार, आप लोग सब चिपट जाओगे modi को।
नहीं हो रही। देखो फिर वही
आराम आराम से लेने दो इनको, थोड़ा धीरे धीरे लेने दो, उसका मजा अलग है। मतलब वो लेने का मतलब ये है कि इनकी खुटाई, तुम लोग गलत मत समझना भैया डबल मीनिंग में, तुम लोग भी पागल। ये congress वालों की सोच है कि इनके बच्चे और दूसरे की लुगाई इनको बढ़िया लगती है।
आदमी बुड़वा को। अच्छा।
हाँ सच्चाई बता रहा हूँ मैं।
नमस्कार, मैं अनु कुमार, आप देख रहे हैं अलका टुडे। देश के प्रधानमंत्री को लेकर के बार बार congress पार्टी की तरफ से विवादित बयान दिए गए हैं, चाहे वो सोनिया गांधी हो चाहे rahulgandhi हो, तमाम congress के नेता अलग अलग विवादित बयान दे देते हैं। हाल ही फिलहाल ही में एक और विवादित बयान दिया गया है। congress के पूर्व मंत्री और congress के वरिष्ठ नेता कहा जाते हैं, वो कह रहे हैं कि अगर लोकतंत्र को बचाना है तो देश के प्रधानमंत्री की हत्या के लिए तैयार हो। dillikadipak हमारे साथ हैं। दीपक जी, कैसे देखते हैं इस चीज़ को?
जय श्री राम, जय हिंद। पत्रकार महोदय, मैं dillikadipak। आप सवाल पूछिए पहले तो दोबारा।
एक congress का पूर्व मंत्री हैं, वो कह रहे हैं कि अगर लोकतंत्र को बचाना है तो देश के प्रधानमंत्री modi जी की हत्या के लिए तैयार रही।
कंगाल पार्टी है वो।
बंगाल
चिंतन शिविर कौन पार्टी कर रही है भाई साहब? कौन का पार्टी कर रही है?
चुनाव के बाद हर पार्टियां करती है ना,
चिंतन शिविर बीजेपी ने कभी नहीं करा। इवन ये सबसे घटिया पार्टी जो झाड़ू है उसने भी नहीं करा। चिंतन शिविर का मतलब है कि पहले ही मनोबल गिरा दो। आप घर से निकलते हो तो पहले ही सोच लेते हो कि मेरी दुर्घटना हो जाएगी। ये दुनिया की पहली पार्टी है जो चिंतन शिविर करती है। ये दुनिया की पहली पार्टी है जो पप्पू जोड़ो आंदोलन कर रही है। आप लोग क्या बोल रहे हो उसको?
भारत जोड़ो, भारत जोड़ो, जनता बोले हम नहीं बोले,
पप्पू जोड़ो आंदोलन। मेरी मर्जी, जनता तो मैं ही हूँ, मैं जनता नहीं हूँ, मैं आर्मी में हूँ, मैं डिफेंस में हूँ, मैं होम मिनिस्ट्री में हूँ, मुझे क्या मतलब है? मैं तो भगवाधारी हूँ, राष्ट्रवादी हूँ। पप्पू जोड़ो आंदोलन है ये। भारत तो तोड़ने की किसी की औकात ही नहीं है। 140 करोड़ लोगों का भारत है, आपका नहीं है भारत?
सबका है।
हाँ तो सबका है, बढ़िया आदमी है भाई, तो सबका बोलना भी पड़ेगा। modi है अब तो भारत तो भारत जोड़ो आंदोलन का मतलब ये कि भारत टूट गया।
नहीं, सबका है तो बोलना क्यों पड़ेगा, सबका है तो है ही।
भारत टूटा कब था भाई साहब?
वो कह रहे हिंदू मुस्लिम में आप लोगों ने खंड खंड कर दिया बीजेपी के लोग।
तो पागलों वाली बात कर रहे हो। यहाँ पर अभी अब्दुल कलाम जी के रिश्तेदार भी घूम रहे होंगे तो क्या हम उनको ये कहेंगे कि भैया हम उनकी इज्जत करेंगे? हमने कोई नहीं बोला, मगर सोच पकड़ो। कसाब और कलाम ये दो व्यक्ति है। अगर कसाब की सोच के हिसाब चलेगा तो वही गोला में भेज दो जो गोला में कसाब को भेजा है। अगर वो देश विरोधी गतिविधियों में लिप्त है तो, राष्ट्र विरोधी गतिविधियों में लिप्त है तो, और जो कलाम की सोच रखता है उसको सर माथे में रखो, क्योंकि कलाम जी की सोच वाले व्यक्ति चाहिए जो मंदिर में घंटा भी बजाता था, पूजा भी करता था, और उनका नाम अब्दुल कलाम ही था, स्वर्गीय Abdul Kalam, missile man APJ Abdul Kalam. क्यों क्यों मालूम है? हमने नाम बदलने के लिए कभी किसी को नहीं बोला, मगर 80% की आबादी की इज्जत करनी पड़ेगी।
modi जी ने क्या बुरा कर दिया किसी का? modi जी ने तो कोई बुरा नहीं करा।
लोकतंत्र को
ये लोकतंत्र, अरे कहने दो, लोकतंत्र का ये कुछ दिन बाद तुम्हारा चैनल बढ़िया चल जाए तो कुछ यूट्यूबर तुमसे चिढ़ जाएंगे, नू कह देंगे हमारा चैनल खतरे में आ गया है। अरे तुम किसी की तरक्की, आज के टाइम पे ये तो पार्टी है, ये खुजलीवाल और ये जो congress है ये पार्टी है, ये अपने दुख से दुखी नहीं है, ये अपने बर्तन नहीं देख रही है, ये क्या कर रही है? ये congress वालों की सोच है कि इनके बच्चे और दूसरे की लुगाई इनको बढ़िया लगती है।
अच्छा,
हाँ, सच्चाई बता रहा हूँ मैं, पागल हैं ये लोग।
ये तो बहुत बड़ी बात कह दी दीपक जी आपने।
अरे एक बात बताओ, भारत जोड़ो आंदोलन चल रहा है, वो पप्पू जोड़ो आंदोलन चल रहा है, और इनका नेता क्या बोल रहा है कि modi जी के साथ ऐसे ऐसे करो, ठीक है, उनके लिए अभद्र भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं।
तैयार रहो।
इनकी औकात है modi जी के बराबर में खड़े होने की। ये योगी जी और modi जी के बारे में बात करते हैं, इसको कहते हैं सस्ती टीआरपी। कहाँ खबर चला रहे हो उसकी? वो पन्ना का रहने वाला है शायद, सुना है मध्य प्रदेश में। इसकी खबर चलाने का कोई फायदा नहीं है। इसको राज्यसभा के लिए वहाँ से सांसद चुन लिया जाएगा। राज्यसभा का एक इलेक्शन नहीं होता है, वो पार्टी खुद चुनती है। दो चार सांसद तो इनके भी है राज्यसभा में, या तो इनको वहाँ से जो है निगम की टिकट मिल जाएगी या विधायक की टिकट मिल जाएगी। ए भैया तुम पागल वागल हो गए तुम, हैं?
पूरा मंत्री रह, पूरा मंत्री रह चुके, पागल कैसे?
एक मिनट रुक जाइए भाई साहब, तुम डिस्टर्ब क्यों करते हो? I don't, I don't disturb. पागल वागल हो क्या तुम? प्रधानमंत्री को उल्टा बोलते हो, मेंटल हो क्या, बुड़बक हो क्या, हैं? तुम्हारा बुरा मत मानना, तुम्हारा ना वही हाल होगा। अभी तो अच्छा हुआ वहां पर मामा की सरकार है। आए हाय, अगर वो योगी जी का एरिया होता, पहली बात तो ये बोलता भी नहीं, ए महाराज वहां तो चप्पल चोरों के यहाँ भी बुलडोजर चल रहा है। इसका ये हाल होता, ये हाल होता, ये हाल होता, अब पूछो क्या हाल होता।
क्या होता? हाँ, क्या होता?
इसके पिछवाड़े में रूह अफ़ज़ा लगवा देता योगी।
योगी जी।
प्रधानमंत्री, आप बोलोगे गाली बकोगे प्रधानमंत्री को?
कोई नहीं बक सकता प्रधानमंत्री, कोई नहीं बक सकता,
आप शब्द बोलोगे? वो तो मारने की बातें कर रहा महाराज, मैं नहीं कर रहा, वो कर रहा है वो। क्या नाम है उसका बुड़बक का?
जो भी है ऐसे जाहिल का नाम लेना हम।
हाँ, ये तो बढ़िया पत्रकार है भाई, इसका चैनल देखा करो यार। कौन चैनल है भाई साहब? अलका टुडे, देखा करो, बढ़िया चैनल है। ऐसे कमीने लोगों का, ऐसे नीच लोगों का, ऐसा बिन पेंदी के लोटों का आप नाम भी मत बुलवाओ हमारे मुंह से। ये लोग ना भाई साहब, ये दो कोड़ी के लोग ना प्रधानमंत्री को गाली बक के ये सोचते हैं कि हम आगे बढ़ जाएंगे, इनकी औकात नहीं है। अरे वो माँ को पूछता है, वो सफाई कर्मचारियों के पैर धोता है, आप खुद बताओ।
तो यहाँ बात दीपक जी, बात यहाँ आती है कि ऐसे दो कोड़ी का जो नेता है जो देश के प्रधानमंत्री की हत्या करने की बात करता है, कि कहता है कि हत्या के लिए तैयार हो सार्वजनिक मंच पे,
हो गई एफ आई आर, उसकी फिरकी ली जाएगी, वहां मामा की सरकार है, गिरफ्तार भी हो गए, उनकी सुधाई भी होगी।
गिरफ्तार भी हो गए हैं।
अब ये नहीं मालूम है मसाज पार्लर मिलेगा उनको वहां पर है या वो वहां पर उनको चांदी घिसाई जाएगी, हमें नहीं मालूम है। चांदी वांदी तो आपको ही पता होगा चांदी का मतलब क्या होता है। खुल के नहीं बोलूंगा भाई साहब, मैं राष्ट्रवादी व्यक्ति हूँ। अब चांदी की घिसाई होगी वहाँ पे या उनको वहाँ मसाज पार्लर मिलेगा सत्येंद्र जैन वाला, वो तो आप लोग जानो, आप लोग पत्रकार हो, हम लोग राष्ट्रवादी व्यक्ति इतनी डीपली नहीं जाएंगे। मगर ये जरूर है कि नरोत्तम मिश्रा जी ने क्लियर कह दिया है कि हम योगी जी का प्रोटोकॉल फॉलो करेंगे, जो जिस भाषा का जवाब चाहता है उसको उस भाषा में जवाब दिया जाएगा।
दीपक जी, कोई भी आतंकवादी संगठन हो या कोई टेररिस्ट हो या कोई गैंगस्टर हो, किसी की भी हत्या की अगर बात करता है या सुपारी देता है तो खुले नीचे नीचे अंदरूनी चुपचाप दी जाती है, लेकिन ये तो सार्वजनिक मंच से सुपारी दे रहे हैं, कह रहे हैं कि हत्या के लिए तैयार रहो, मतलब सुपारी के लिए उकसा रहा है कि आओ हमसे मिलो और हत्या कर दो।
चुपचाप मतलब वहाँ पे दबा दबा हुआ दबा हुआ। वो कह रहा है हमारी जबान, वो कह रहा अरे वो हम, वो कह रहा है हमारी जबान फिसल गई है। अभी तो उसका बहुत कुछ फिसलेगा, बहुत कुछ फिसलेगा उसका।
हाँ क्या?
इनकी पार्टी कार्यकर्ता फिसल गए। rahulgandhi जो है वो इधर गुजरात में क्लीन स्वीप हो गए, उधर फिसल गए।
लेकिन हिमाचल में तो जीत गए ना।
हिमाचल में देखो भाई, बुरा मत मानना, वो बीजेपी की गलती है। दिल्ली मांगे कपिल मिश्रा, दिल्ली को बचाना है तो कपिल मिश्रा लाना है। हिमाचल में क्यों जीत गए मालूम है? बीजेपी वालों के गुट बन गए वहाँ आपस में। मुझे क्या दिक्कत है, मैं तो बिना डरे बोल रहा हूँ, मैं बीजेपी वाला होता तो ये बात बोलता। कुछ लोग कहते हैं बीजेपी से, मेरा क्या मतलब है भाई साहब बीजेपी से? एक बात बताओ, जो बीजेपी का होगा वो कभी अपनी पार्टी की बुराई करेगा? मैं, मेरे को क्या मतलब है, मैं तो राष्ट्रवादी हूँ। हिमाचल प्रदेश में गुट बन गए, गुट बन गए तो बंदर बाट में क्या हुआ है कि बाहर जो शेर था ना वो हार गया। बंदर बाट में क्या होता है भाई साहब, बंदर बाट हो गई इनकी, आपस में लड़ रहे। congress वालों ने कह दिया भैया ये लड़ो, अब की बारी क्या हुआ, बंदर जीत गए, शेर हार गया। अब इनको पता लगेगा क्योंकि पंजाब और हिमाचल आपस में मिला हुआ है, उनका जो है ना बाउंड्री मिलती है। आज पंजाब का हाल देखो इतना बुरा हो रहा है। congress ने पंजाब छोड़ा, झाड़ू आई, झाड़ू के चक्कर में पंजाब में देखो आज हालात कितने ख़राब है।
दीपक जी,
मगर हिमाचल में अब congress दोबारा आएगी तो पंजाब के साथ साथ उसका इफेक्ट हिमाचल को भी मिलेगा और वहाँ पर भी गैर संवैधानिक गतिविधियाँ बढ़ेगी। अब
दीपक जी, सबसे बड़ा सवाल ये उठता है, कोई कहता है कि भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह, कोई कहता है कसाब हम शर्मिंदा हैं तेरे कातिल जिंदा हैं, कोई कह, कोई हाँ अफजल हम शर्मिंदा, कसाब हम जिंदा शर्मिंदा हैं, और कोई कहता है ब्राह्मण बनिए भारत छोड़ो, और कोई कहता है कि modi की हत्या के लिए तैयार हो।
कोई अफजल बोलता है नहीं, उनकी फिरकी तो ली जाएगी।
ऐसे लोगों पे कार्रवाई में देरी क्यों होती है?
भैया सुनो, ये पागल हो गए हैं, ये बौखला गए हैं। देखिए देरी वेरी तो नहीं हो रही। देखो फिर वही मानव अधिकार संगठन, लोकतंत्र, पत्रकार, आप लोग सब चिपट जाओगे modi को। आराम आराम से लेने दो इनको, थोड़ा धीरे धीरे लेने दो, उसका मजा अलग है। मतलब वो लेने का मतलब ये है कि इनकी खुटाई, तुम लोग गलत मत समझना भैया डबल मीनिंग में, तुम लोग भी पागल आदमी बुड़बक हो, ये लोग भी वही शो देख के खुश होते हैं। इनको आराम आराम से, जितने भी अपराधी हैं ना, इनकी तबीयत से धीरे धीरे करके लो, आगे से मारो, पीछे से मारो, दाएं से मारो, बाएं से मारो, ऊपर से मारो, नीचे से मारो।
Third degree, third degree, third degree.
डंडा बोल रहा हूँ भाई साहब, डंडा। तुम लोग क्या सोच रहे हो, क्या मारने की बात कर रहा हूँ मैं? बॉलीवुड वाला नहीं हूँ मैं, राष्ट्रवादी हूँ। इनकी तबीयत से लेनी देनी करो और इनको ऐसा कर दो, ऐसा कर दो कि जब ये वहाँ से निकले ना तो इनकी सालों साल बवासीर की बीमारी हो जाए। बवासीर समझते हो? ये अपराधियों को बवासीर हो जानी चाहिए। और जब उनको मसाज चाहिए हो बवासीर का तो सत्येंद्र जैन से करवा लो।
लेकिन जो भारत जोड़ो की बात करें कि bharatjodoyatra, पप्पू जोड़ो, आप, आप उसको कुछ भी कह लो, आप, हाँ आपकी मर्जी है, आप कुछ भी कह लो, लेकिन जो लोग कह रहे हैं कि हम भारत जोड़ रहे हैं, bharatjodoyatra निकाल रहे हैं कन्याकुमारी से कश्मीर, वो लोग अपने मंत्री के ऐसे बयान के ऊपर खामोश हैं।
पप्पू जोड़ो, पप्पू जोड़ो आंदोलन, मेरी मर्जी, मेरा मुंह है। हाँ अगर देखिए वो भारत जोड़े, वो दिल्ली जोड़े, वो कुछ भी जोड़े, पहली बात तो भारत कहीं टूटा नहीं है। और दूसरी बात यह है कि ऐसा बयान देने के बाद क्या दिल्ली के सीएम का एक बारी भी बयान आया कि निंदनीय है? क्योंकि एक सिक्के के दो पहलू है, congress और झाड़ू।
का? ये वही झाड़ू वाला है जो आज से आठ साल पहले कहता था कि हम तो congress वालों को मना मना के थक गए हैं। उससे एक महीना पहले कह रहा था मैं बच्चों की कसम खाता हूँ, मैं congress से समर्थन नहीं लूँगा। उससे एक महीने कहता था दो महीने पहले कि मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा। उससे एक महीना पहले कहता था कि मैं ये बंगला नहीं लूँगा, गाड़ी नहीं लूँगा, सिक्योरिटी नहीं लूँगा। आज जितने की शीला दीक्षित पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय, जितने की उन्होंने कोठी बनाई सरकारी पैसे से, उतने का वो स्विमिंग पूल बना के उसमें डुबकी लगा रहा है। ग्यारह करोड़ रुपए का स्विमिंग पूल है, उसमें ऐसा का चीज़ है कि जिसमें आप डुबकी लगाओगे तो कुछ अमर हो जाओगे, अमर हो जाओगे आप उसमें डुबकी लगाने से।
नहीं, झाड़ू वाला का तो बोलना दूर, जिस पार्टी के वो नेता हैं और जिस पार्टी के मन से उन्होंने वो बोला है उस पार्टी के मुखिया कार्रवाई नहीं कर रहे, बोल नहीं पा रहे।
अरे भैया वो नहीं करेंगे। देखो उनके पास वैसे गिने चुने बच्चे, कैसे पत्रकार हो यार तुम, congress खाली करा के मानोगे? congress में गिने चुने लोग तो बचे हैं, धीरे धीरे पूरी congress का सफाया होने वाला है। अब हिमाचल के बाद अगर ये कहीं और नहीं जीतते ना तो ये पार्टी खंडित हो जाती बेचारी, ये टुकड़ों में बट चुकी है बेचारी।
अच्छा।
congress का तो नाम लेना भी बेकार है, उससे बढ़िया तो नोटा चल रही है आजकल। लोग नोटा को ज़रा पसंद, इनकी जमानत हर जगह जब्त हो रही है। अब तो आप भी चाहोगे ना, आपको भी congress की तरफ से विधायक की टिकट मिल जाएगी, क्योंकि टिकट लेने वाला भी कोई नहीं है।
अच्छा,
हारने के लिए आपको कुछ नहीं करना, आपने जाके प्रचार करना है, आपको कोई वोट नहीं डालेगा।
नहीं, लेकिन भारत जोड़ो में तो संख्या उमड़ रही है ना।
नहीं नहीं, कद्दू है, कुछ भी नहीं है, कद्दू है, गिया है, पप्पू जोड़ो आंदोलन है, फेल है वो आंदोलन। देखिए वो अभी बीच में जो है bharatjodoyatra से वो शपथ ग्रहण समारोह में चले गए। अभी थोड़े दिन बाद क्रिसमस की पार्टी होने वाली है, वो क्रिसमस डे मनाने चले जाएंगे।
ये तो पहले से रोड मैप तैयार था ना कि 24 से लेकर 2 तारीख तक छुट्टियां है, उसमें फिर उसमें इस बीच में आप डेली 25 किलोमीटर चलते लगे
अच्छा, कितना पैदल चल चुके हैं वो? पैदल कितना चल चुके हैं अंदाजन? ठीक है, अगर वो 25 किलोमीटर रोज के पैदल चल चुके हैं ना, तो मैं रोज यहाँ से, क्या नाम है आपका, नेपाल से पैदल आता हूँ दिल्ली।
नेपाल से।
हाँ, क्यों? जब वो पैदल चल सकता है इतना।
बहुत बड़ी फेंक रहे हैं।
अरे यार, चौवन साल का आदमी युवा नेता है, तो चौंतीस साल का आदमी युवा नेता नहीं हुआ तो वो तो फिर तो अभी पालने में ही होगा। भैया ये बहुत फर्क है ना।
नहीं, युवा नेता और पैदल चलने में बात अलग है, वो तो चल रहे हैं ना पच्चीस।
अरे भाई ये फेंकू, ये फेंकू पार्टी है, congress पार्टी नहीं, फेंकू पार्टी है ये।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि डेली 25 किलोमीटर नहीं चल रहे।
भैया शॉर्ट रील डाल देना इसकी, शॉर्ट रील, ये फेंकू पार्टी है। ये सत्तर साल से तो फेंकती आ रही थी, अब तो उठा उठा के लोगों ने इकट्ठा करा, लोगों ने वोट देना बंद कर दिया।
तो
एक बात बताओ, ये जीतते क्यों नहीं है? हिमाचल ही गाओगे ना खाली जिंदगी क्या, ये जीत क्यों नहीं रहे? चार राज्यों में क्या हुआ इनका बताओ? पांच राज्यों के इलेक्शन हुए, चार राज्यों में क्या हुआ इनका?
बीजेपी भी तो दो ही राज्यों में जीती है, एक ही राज्य में जीती है, एक ही राज्य में।
क्या बात कर रहे हो, चार राज्यों में? ए महाराज, पांच राज्यों में, चार राज्यों में बीजेपी जीत गई।
तीन जगह चुनाव होते, दिल्ली एमसीडी, हिमाचल और गुजरात।
हाँ हाँ, गुजरात में एक तरफा जीती।
तो गुजरात में हिमाचल में बुरी तरह आ रही और दिल्ली में बुरी तरह आ रही।
भैया वो इनकी गलती है। ए भैया सुनो, कपिल मिश्रा को लाओ, दिल्ली बचाओ। arvindkejriwal को चुनौती देने वाला एक ही व्यक्ति वो है कपिल मिश्रा, तो तो हम निपट लेंगे।
अच्छा, कौन कौन है जिनको, जिनके लिए आपने ये वर्ड किया, बोलो कौन है, कुछ कौन है, कौन?
हाँ, हम लोग राष्ट्रवादी, dillikadipak, आप जानते नहीं हो मेरे को आप। अब वो राम जाने, वो अपने आप समझ के कैमरे में देखने वाले कुछ तो किलस गए होंगे। हमारा मकसद ये है कि दिल्ली साफ सुथरा रहे, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, मगर ना छेड़ो हमें, हम सताए हुए हैं।
लेकिन congress के राज में जितना साफ सुथरा दिल्ली रहा ना, उतना किसी के राज में नहीं रहा।
आप सड़कों पे लेटते थे क्या गद्दे बिना बिछाए? कितना साफ था। ये तो थोड़ा बहुत काम शीला दीक्षित ने करा है, और उसने भी सुनो, उसमें भी घोटाले हुए हैं, मगर वो कोर्ट का विषय है, इसलिए मैं ज़्यादा इन्वॉल्व भी होना चाहता।
तो शीला दीक्षित congress से तो थी। अच्छा,
उससे बड़ा घोटालेबाज तो केजरीवाल निकला है। हम लोगों ने सोचा कि केजरीवाल आके नायक पिक्चर का अनिल कपूर होगा, मगर केजरीवाल अमरीश पुरी से भी बुरा निकला।
तो सीधी सी बात है, केजरीवाल है जहाँ देखी तवा परात वहीं बिताई सारी रात। केजरीवाल है खटिया गैंग, केजरीवाल है खुजलीवाल। हमारी मर्जी, हमारा मुंह, हम तो बोलेंगे दिल्ली को बर्बाद कर दिया उसने। बाकी जनता ने वोट दिया, जनता की मर्जी है, जनता जाने जनता।
लेकिन कहीं ना कहीं आपको भी लग रहा है कि modi जी लोकतंत्र की हत्या कर रहे हैं, इसीलिए तो इस प्रकार के बयान दिए जा रहे
पता नहीं भैया, हमें इतना मालूम है जब कन्हैया कुमार की हत्या हत्या करी गई इतनी बुरी तरीके से कन्हैया लाल साहू की, तो एक भी बयान arvindkejriwal का नहीं आया।
हैं।
और उनके पास इतना फंड है, इतना फंड है कि कन्हैया के लिए उनके जेब से दस रुपये भी नहीं निकले। ये लाइन डालोगे आप?
बिल्कुल डालेंगे, क्यों नहीं डालेंगे?
ये लाइन जरूर डालना। हाँ, तब उस टाइम पे कपिल मिश्रा ही गया एक करोड़ तीस लाख रुपए देने, और कोई एहसान नहीं करा, उसने भी सनातनियों से मांगे, इकट्ठे करे और जाकर दे आया। टोटल तीन करोड़ रुपए थे, जहाँ जहाँ वारदात हुई है सबको बांट कर आया वो। ये कप, ये जो बंदा है ना arvindkejriwal, अखलाक के घर में गया था ये मदद देने। ये सिलाई मशीनें बांटता है देश विरोधी गतिविधियों वालों को। इसकी तुलना किससे करोगे? ये कुछ दिन बाद कह देगा जहाँ आप खड़े हो वक्फ बोर्ड की ज़मीन में खड़े हो। कहाँ खड़े हो आप अभी? कहाँ खड़े हो? जगह का नाम क्या है?
कनाट प्लेस।
कनाट प्लेस वक्फ बोर्ड की ज़मीन में बना हुआ है।
अच्छा, इतनी अंदरूनी जानकारी कहाँ से ले आते हैं आप?
ये केजरीवाल बोलता है, हम लोग नहीं बोलते। उसका कारण है ना, इसने बोला है कि जो देश का सबसे बड़ा उद्योगपति है ना, उसका मकान वक्फ बोर्ड की ज़मीन में बना हुआ है।
अच्छा,
आप कागज निकलवाओ, क्या पता ये कह दे कि हम लोग, अरे ये सब भारत इनके हिसाब से ना, ये वक्फ बोर्ड का ही बंदा है भाई साहब, ये केजरीवाल।
कौन?
हाँ, ये दोगला आदमी है।
लेकिन congress तो कह रही बीजेपी का आदमी है।
पता नहीं भाई किसका आदमी, मुझे तो इतना पता है ये आदमी सही नहीं है। अब पंजाब के हालात पूछ लो, अब दिल्ली में एमसीडी में जब गली गली पत्थर चलेंगे तो मुझे बुला लेना। जय श्री राम, जय हिंद, मैं dillikadipak.